एक बार फिर से रुख करेंगे धनबाद का सयोगी अरुन बर्णवाल हमारे साथ मौजूद है और अरुन कौन कोर मुख्य रूप से इस दौर में शामिल हो रहे हैं और इसमें उपायुक ने खुद सबों से अगरा अपील किया है कि जो आएं और इस एकता की दौर में पतलें और इस दौर को सफल बनाए इसमें जैसा कि अभी तक सूचना मिल रहे हैं सांसर्द भी आने वाले हो सकते हैं विदायक भी आ सकते हैं मेर भी हो सकते हैं प्रसास्निक प्राधिकारी और सुरक्षा के जवान तो हैं दूसरे दौर लोग स्कूल के बच्चे भी हैं और बहुत सारे और्गनाईजेशन और समाजिक संगठन के लोग भी हैं बात्पानेता बभलू फरीदी भी मेरे साथ हैं उनसे जूलेंगे और जानेंगे जो इस आयोजन से इस अखंडता और एकता की दौर से कितना इसका हमारी जूटता है उस पर कितना असर पड़ेगा बभलू जी आज यह जो अखंडता एकता दौर है अपनी आपसी एक जू समाज के लोग परसासन के लोग इसकूल बच्चे समाजिक लोग सब जूटते हैं और एक सपत हम लोग लेते हैं कि अपने देश में जो हमारा हमारे पहले हम मनिष्टर गिरह मंत्री सरदार बलब भाई पटेल का जो नरा था एक भारस्ट शिष्ट भारत और उसके लिए हम लोग सपत लेते हैं कि हम लोग सभी संपर्दाय धर्म के लोग एक साथ मिल्जूल कर रहे हैं और जो है देश में अपनी तरक्की में भागीदारी देए और अपने भाईचारा को बढ़ाने का काम करें कि निशी दूरुप से अभी की जो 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 समाजिक परिवे से उसमें ऐक अखंड़ता और एक ता बहुत गरुंते क्या लगता है अप यूवा थे इस तरह कि आविजन का को बहुत जाए जरुवत है क्योंकि एक ऑखंड़ता तमां जितने भी धार्मिक हैं सब एक जूट कर करके जितने भी यह सब एक साथ मिलकर रास्ट को उन्नती का काम करेंगे एक ता खंडता के लिए शपत हम लोग लेते हैं देके निसी दूरु से अगर हम एक जूट ना रहेंगे तो अपने देश को जो आगे बढ़ाने का काम है जो देश को विकास के लिए आगे अगरसर करने में आपसे एक जूटा बरकार रखना है और वही सोच थी लोग फूरु सरदार बहाई बहाई पटेल का और वो आज जो पिछले कुछ सालों से जब केंदर में बीजे पी नित की मोरी सरकार आई है इसके आयोजन को देखा जा रहा और इसका लाभ भी देश में देखने को मिल रहा जी बिल्कुल अरुन पूरे देश में लोग दौर लगा रहे हैं एक तकी दौर है हिंदुस्तान को एक सूतर में पेरोने का जो काम किया जा रहा है उसमें लोगों की भागीदारी अच्छी खासी देखने को मिल रही है और इस दौर में कौन-कौन शामिल हो रहे हैं ये भी ज़रा बता दे मुखे रूप से जो जिनके नेत्रितु में ये आयोजन किया गया है दोगे ये तो उपायुक धनबाद के उपायुक के नेत्रितु में ही इसका आयोजन किया गया है पुरी तरह से इस कारिकरम के लिए जीरा परसासन ही आयोजन कर रही है और इसमें सभी जितने जन परतलिदी हैं सबों को बुलाया गया है और सबसे रिक्वेस्ट किया गया है स्कूल की बच्चे, स्कूल की बच्चे हैं, सुरक्षा बल हैं आप दिना बल के साथ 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 CISF के जवान, CRPF के जवान सभी इस रन फोर यूनिटी में सामिल होंगे आम लोगों से भी अपिल की गई है, जैसा कि देखा जा रहा है राजितिक दल के लोग भी इसमें सामिल है, जो BJP से संबन्दित है तो सारे लोगों की सभागिता इसमें देख रही है थोड़ी देर बाद अभी यहां से इसी रंधीर रोमा चौक से ये रन फॉर यूनिटी स्टाट होगी, जो लगबत तीन किलोमीटर का रेडियस है इसको घूम के फिर यहीं पर आकर उसके समापन होगा इस हर्मियान लोगों को उपायुक्त खंडता का सबद भी दिलाएंगे और उसका निपालन करने का भी लोगों से अपील करेंगे जी चलिए बहुत बहुत शुक्री आरुन तस्वीरे दिखाने के लिए तो उपायुक्त के नेत्रत में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया है धनबाद में और पूरे देश में एक तकी दौड में शामिल हो रहे हैं देशवासी